क्या रमजान के दौरान पी सकते हैं खाली देशों में शराब? चलिए क्या कहता है रूल इस वीडियो में आपको बताते हैं। तो नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। देखिए, रमजान के दौरान कई बातों का ध्यान रखना होता है। इस दौरान कई नियम बनाए गए हैं जिसको मानना जरूरी है। ऐसे में लोगों के मन में ये सवाल घूमते रहता है कि क्या रमजान के दौरान दुबई में शराब पी सकते हैं? शराब पीने को लेकर यूएई में नियम क्या बनाए गए हैं? तो आइए चलिए आपको इस वीडियो में बताते हैं शराब से जुड़े नियमों के बारे में। देखिए, जब भी शराब की बात आती है तो दुबई में पहले से ही काफ़ी सख्त कानून है। आप इसे केवल शहर भर में कुछ लाइसेंस प्राप्त स्थानों से ही खरीद सकते हैं और ये आमतौर पर बार होते हैं जो आपके होटल का हिस्सा होते हैं। देखिए, यहाँ सार्वजनिक रूप से शराब पीना और विशेष रूप से नशे में रहने की सख्त मनाही है। कुछ समय पहले रमजान के दौरान ये नियम और भी सख्त थे, जैसे अंधेरा होने तक शराब नहीं परोसी जा सकती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। पिछले कुछ सालों में रमजान के दौरान पूरे दिन शराब की खरीदारी की अनुमति देने के लिए नियमों में ढील भी दी गई है। हालांकि अलग-अलग बार दिन के निश्चित समय पर खुले और बंद होने का ऑप्शन चुन सकते हैं, इसीलिए उन्हें पहले से ही गूगल पर इसे अपडेट देना अच्छा माना जाता है। देखिए, रमजान में फास्ट के घंटों के दौरान शराब पीना या सार्वजनिक रूप से खाने की अनुमति नहीं है और पकड़े जाने पर जुर्माना भी लगाया जाता है। आप शराब प्राइवेट जगहों पर ही शराब का सेवन कर सकते हैं, जैसे होटल्स, बार या रिजॉर्ट आदि, लेकिन आप अपने होटल या रिजॉर्ट के अलावा बाहर इसे नहीं पी सकते हैं। रमजान के दौरान मुसलमान सूर्यास्त से सूर्योदय तक खाने पीने या धूम्रपान करने से परहेज करते हैं। उपवास करने वालों का ख्याल रखते हुए लोगों को सूरज निकलने के दौरान सार्वजनिक रूप से खाना पीना, धूम्रपान या यहाँ तक कि च्युइंगम भी नहीं चबाना चाहिए। देखिए, आधिकारिक तौर पर ऐसा करना कानूनन अपराध है। ऐसा करता पाए जाने पर 2000 दिरहम का जुर्माना लगाया जा सकता है या फिर एक महीने से अधिक की जेल की सजा भी आपको हो सकती है। देखिए, गैर मुस्लिम ये सभी चीज़ें अकेले में या प्राइवेट एरिया में कर सकते हैं, जैसे रेस्टोरेंट और कैफ़े आदि। वर्क प्लेसेस पर कंपनियों के लोगों को उपवास करने वालों के अलावा खाने के लिए एक कमरा उपलब्ध भी कराना आवश्यक है। वहीं जिम और प्राइवेट बीचेस पर पानी का सेवन किया जा सकता है। कार पार्क में जाते और लौटते समय शराब पीने के बारे में सचेत रहना सबसे अच्छा है। यदि आपके वाहन के अंदर का कुछ दिखाई नहीं दे रहा है तो आप अपनी कार में भी खा सकते हैं, पी सकते हैं और धूम्रपान भी कर सकते हैं। तो रमजान में नियम काफ़ी सख्त होते हैं, तो नियमों को देख के ही कार्य करें, वरना आप फंस सकते हैं। तो ये थी तमाम जानकारी। बने रहिए ऐसी खबरों के लिए uae khabar पर।